Hello friends, welcome back to my channel punjabibahuarchana। यहाँ पर weight loss journey challenge one month का डे ट्वेंटी वन है और यहाँ पर आप देख रहे हैं पिस्ता, काजू, खजूर और साथ में मेरे मैंने लिया है इसमें गुनगुना पानी। तो ये सुबह के टाइम पर ब्रेकफास्ट में आप इसको खा सकते हैं। मैंने पिछले वीडियोस में बताया था कि ब्रेकफास्ट में आप जो है फ्रूट्स भी ले सकते हैं, बट अगर आप फ्रूट्स कभी ले लीजिए, कभी ये नट्स ले लीजिए, आप और भी नट्स ले सकते हैं, डिपेंड सारा कुछ आप पे करता है। देखिए, मैं अगर ये चीज़ खा रही हूँ तो मैं इसको प्रेफर ये करूँगी कि आप एक्सरसाइज़ करने से पहले खाइए, और या तो एक काम ये कर सकते हैं कि आप एक्सरसाइज़ करने से पहले इसको खा लीजिए और एक्सरसाइज़ करने के बाद ब्रेकफास्ट के टाइम पर आ, मतलब फिर फ्रूट खा लीजिए। तो ये जो है बहुत अच्छा ऑप्शन है आपके लिए, इस तरह से ये आ, सुबह का जो रूटीन है आपका मैनेज करने का। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मैं एक्सरसाइज़ कर रही हूँ, बहुत ही वार्म अप के साथ ये लाइट है एक्सरसाइज जो है वो स्टार्ट करते हैं। लाइट एक्सरसाइज इसलिए करना चाहिए कि शरीर जो है ना हमारा वार्म अप हो जाए। वार्म अप जब हो जाता है तो फिर उसके बाद आप अपने हिसाब से अपना एक्सरसाइज लेवल जो है वो बढ़ा सकते हैं, कौन-कौन सी एक्सरसाइज आपको करनी है। एक फुल डिटेल वीडियो आप लोगों के साथ मैं जल्द ही शेयर करने वाली हूँ, जिसमें मैं सारी जो एक्सरसाइज है फुल बॉडी के लिए वो आप लोगों को दिखाने वाली हूँ। तो वो वीडियो जल्दी आएगी, खाली उसमें सिर्फ और सिर्फ एक्सरसाइज ही रहेगी, तो वो डिटेल वीडियो आप लोगों को जल्दी मिलेगी। तो उसके लिए चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि जब आप करेंगे ऐसा तभी आपको मेरी न्यू वीडियो को नोटिफिकेशन टाइम से मिल पाएगी। तो यहाँ पर मैं देख रहे हैं आप एक्सरसाइज कर रही हूँ। और अगर आप अपने weight loss जर्नी मतलब आप शुरू कर चुके हैं या आप चाहते हैं करना, ये सोच रहे हैं कि जल्द से जल्द आप अपना वज़न कम करें, तो इसके लिए ना कुछ चीज़ें जो हैं आपको मैनेज करनी पड़ेंगी, कुछ चीज़ें छोड़नी पड़ेंगी, रूटीन में कुछ चेंजेस करना पड़ेगा। छोड़नी, मैं खाने से रिलेट नहीं कह रही हूँ कि आपको खाना बिल्कुल ही खाना बंद कर देना है, नहीं। आप लोगों को मैंने अपनी पिछली वीडियोस में भी दिखाया है कि मैंने पंद्रह दिन के अंदर अपना जो है चार के जी वेट लॉस किया है, वो भी सिर्फ़ और सिर्फ घर के खाने से।
कुछ मैंने ना ऑलिव ऑयल यूज़ किया, ना ही जो मतलब weight loss जर्नी का ऑयल होता है वो मैंने यूज़ बिल्कुल भी नहीं किया है। और फिर भी मैंने जो है अपना पंद्रह दिन में चार k.g weight lose किया है। कैसे लूज़ किया है, पिछली वीडियोस जो है मेरी जाके देखिएगा, आप लोगों को उसमें समझ में आ जाएगा। और मैंने जो है पूरा डिटेल में दिखाया भी है और समझाया भी है। पंद्रह दिन मैंने क्या चीज़ें खाई हैं वो भी आप लोगों के साथ शेयर किया है, कौन-कौन से टाइम पे खाई हैं, मतलब किस टाइम पे कौन सी चीज़ खाई है वो भी आप लोगों के साथ शेयर किया है। क्या चीज़ें मैंने खाना बंद किया है वो भी उसमें बताया है, और कौन-कौन से किस-किस तरह से मैंने एक्सरसाइज की है तो वो भी आप लोगों को देखने को मिली है। छोटे-छोटे टिप्स हैं उन सब वीडियोस में, तो जाकर ज़रूर चेक कीजिएगा। अगर आप अपना weight loss जल्द से जल्द करना चाहते हैं ना, तो आपको चेंजेस बहुत ज़रूरी हैं आपकी लाइफ में करना, क्योंकि लाइफस्टाइल में अगर आप चेंजेस नहीं करेंगे तो weight loss करना थोड़ा सा आप लोगों को प्रॉब्लम करेगा। मैं देखिए जिम वगैरह जाना प्रेफर नहीं करती हूँ, प्रेफर क्या मतलब मैं खुद पसंद नहीं करती है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप जाना चाहते हो या नहीं। फ़िलहाल मैं जिम जाना पसंद नहीं करती हूँ। मैं सिर्फ़ और सिर्फ जब मुझे अपना weight loss करना होता है मैं घर पे रह कर ही अपना weight loss करती हूँ, और मैं किस तरह से करती हूँ वो मैं सारी चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, अपना एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो मुझे फ़िलहाल लग रहा था कि मेरा weight loss बहुत, सॉरी वेट गेन बहुत ज़्यादा हो गया था और इस वजह से मुझे अपना weight loss करना था, और इसलिए मैंने वन मंथ जर्नी जो है अपनी स्टार्ट की है। और एक्सरसाइज भी मैं कर रही हूँ और साथ में अपना जो मैं खान पान है उनमें थोड़ा सा मैंने चेंजेस किया है। तो मैंने आप लोगों के साथ एक वीडियो में ये भी शेयर किया है कि डाइट में मतलब weight loss डाइट जो है उसमें आप क्या-क्या चीज़ें खा सकते हैं, उसकी ग्रॉसरी जो है वो कौन-कौन सी होनी चाहिए, क्या-क्या चीज़ें मंगवाई हैं मैंने, वो आप लोगों के साथ भी शेयर की है। तो आप जाके वो वीडियो भी चेक कर सकते हैं, चैनल पर है। तो फुल डाइट जो है वो आप लोगों के साथ मैं हमेशा शेयर करती आ रही हूँ, और बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव चीज़ें आप नहीं, नहीं मतलब देख के लेके बहुत ज़्यादा अपना पैसा नहीं इन्वेस्ट करके घर की चीज़ों से ही किस तरह से घर पे रह कर ही आप अपना weight loss जल्दी कर सकते हो, वो मेरी वीडियोस में आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे मैं जो है वो जो एक्सरसाइज वगैरह है देखिए, या वैसे तो दो टाइम मैं प्रेफर करती हूँ, आप लोग भी दो टाइम कीजिए, सुबह और रात में या शाम को। लेकिन अगर आप नहीं कर पा रहे हो, क्योंकि आजकल शेड्यूल लोगों का इतना ज़्यादा बिज़ी हो गया है, तो दो टाइम नहीं कर पा रहे हो तो आप एक टाइम कीजिए। मुश्किल से आपको पंद्रह मिनट आपके लिए निकालना पड़ेगा इस चीज़ के लिए। पंद्रह मिनट आप अपनी बॉडी को देंगे ना तो आपका weight loss जर्नी में बहुत ज़्यादा हेल्प होगी। और ये मैं नहीं, मैं अपने एक्सपीरियंस के साथ आप लोगों को बता रही हूँ, क्योंकि सबसे ज़्यादा देखिए प्रॉब्लम करता है आपका जो पेट है ना, उसकी जो चर्बी जम वो जमा हो जाती है उस पेट पे, वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम करती है। और उससे ही आपका शरीर जो है बहुत ज़्यादा भद्दा लगता है, मोटापा आपका ज़्यादा नज़र आता है। तो बेली फैट किस तरह से आप घटा सकते हैं वो मैंने वीडियोस में हमेशा बताया है। तो छोटी छोटी टिप्स हैं, पिछली वीडियोस में आपको दे चुकी हूँ, आप लोग इसीलिए मैं बार बार कह रही हूँ पिछली वीडियोस जाकर ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पे भी मैं देखिए एक्सरसाइज जो कर रही हूँ, ज़्यादातर मेरी एक्सरसाइज जो है वो बेली फैट के लिए होती है, लोअर के लिए भी और अपर के लिए भी। लोअर स्टमक की जो चर्बी आप उसको किस तरह से घटा सकते हो, अपर स्टमक की चर्बी आप किस तरह से घटा सकते हो। तो मैंने किस तरह से weight loss किया है अपना, आप मेरी जो जर्नी है डे वन से चेक कर सकते हैं। आज हमको पूरे 21 दिन हो गए हैं और यहाँ पर घर के काम करते करते भी बहुत ज़्यादा जो एनर्जी है वो जाती है। और खाना नहीं खाना, बहुत से लोग करते हैं ना, खाना नहीं खाते हैं, खाना खाना ही छोड़ देते हैं। तो ऐसी गलती बिल्कुल मत करिएगा, क्योंकि जब आप weight loss करने के लिए खाना ही बंद कर दोगे ना, तो आपका जो weight loss की जगह आप जब एक टाइम नहीं खाओगे और फिर उसके बाद जो दूसरे टाइम नहीं खाओगे या दो टाइम नहीं खाओगे खाना, तीसरे टाइम जो खाओगे, तो आप ओवर डाइट कर जाओगे। ओवर डाइट करने की वजह से क्या होता है कि आपका जो वेट है ना वो और ज़्यादा बढ़ने लगता है। तो ये चीज़ें होती हैं, तो इस चीज़ को बिल्कुल भी मत कीजिए। और फिर ऐसा करने से ना, अगर आप खाना ही खाना छोड़ दोगे तो आपके शरीर में जो है बहुत ज़्यादा वीकनेस आ जाएगी, कमज़ोरी आ जाएगी। तो वो चीज़ भी नहीं करनी है, क्योंकि आपको अपने शरीर का पूरी तरीके से ध्यान देना है। सिर्फ़ और सिर्फ आपको अपने खाने पान को जो है वो मैनेज करना है अच्छे से, कि किस तरह से क्या-क्या चीज़ें जो हैं वो खानी है, कितनी कितनी क्वांटिटी में खानी है। तो मैं जितनी भी चीज़ें खा रही हूँ या मैंने खाई हैं अभी तक, फुल डे डाइट दिखाया आपको, कितना कितना मैंने खाया है वो चीज़ें भी दिखाई हैं उसमें। तो इस वजह से कह रही हूँ पिछली वीडियोस जाकर ज़रूर चेक कीजिए। तो यहाँ पे देखिए घर की सफाई भी मैं यहाँ पर कर ले रही हूँ। एक्सरसाइज करने के बाद मैंने घर की सफाई कर ली और उसके बाद फिर अपना जो है नहाना धोना जो भी करना था वो करके, और फिर उसके बाद बारी आ जाती है हमारे दोपहर के लंच की। अब लंच में जो है मैंने क्या खाया है, तो लंच में मैंने यहाँ पर लिया है, ये आप देख सकते हैं, ये है दलिया जो है ना, सारा मिक्स दलिया मैंने मैंने बताया था, मल्टीग्रेन दलिया, वो उसकी खिचड़ी। और साथ में ये मैंने लिया है स्प्राउट। स्प्राउट में मैंने टमाटर और प्याज वो मिक्स कर दिया है। यही मैं आज जो है वो लंच में खाने वाली हूँ। लंच खाने के बाद फिर हमारी बारी आ जाती है डिनर की। डिनर में मैंने यहाँ पे एक बाजरे की रोटी और एक ज्वार की रोटी ली है। साथ में मैंने लिया है लौकी की सब्ज़ी, दही और दाल। तो ये डिनर में मैं खाऊंगी। तो इस तरह से आप फुल डे डाइट मैंने आप लोगों को दिखाई। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।